दिल्ली रेरा ने पुब्लिक नोटिस के जरिये उन डैवलपर्स को आगाह किया है जो किसी ना किसी बहाने से रेरा में रेजिस्ट्रेशन कराने से बच रहे हैं असल दिल्ली के जादातर हिस्से में छोटे हाउजिंग प्लॉट हैं ऐसे में बड़े इस तर पर बिल्डर आम ग्रहाकों को गुमरा करते हैं और रेरा रेजिस्ट्रेशन से बचते हैं दिल्ली में रेरा को नजर अंदाज करने वाले बिल्डरों के खिलाब शिकायतों कामबार है ऐसे में दिल्ली रेरा ने इसपस्ट किया है कि यदि प्लॉट पांच सो वर्ग मीटर से ज्यादा है या एक प्रोजेक्ट में आठ यूनिट से अधिक का निर्माण हो रहा है तो रेरा लागू होगा जो कि यहनि हम पहले से हैं और क्या कुछ असपस्टता दी गई है दिल्ली रेरा ने इससे समझने की कोशिश करेंगे लीगल एक्सपर्ट और यूपी रेरा के लीगल एडवाइजर वेंकट राव साब से बहुत-बहुत स्वागा थे आपका जी बिज प्रजेशन की जरुरत है उन प्रोजेक्टों के रिजिस्टर प्रोजेक्स में ही पब्लिक इन्वेस्ट करें और दूसरा एक चतावनी है प्रमोटर्स को जो इस कानून का लंधन कहें या एवाइड करने की कोशिश कर रहें उनको एक पब्लिक अवेर्नेस के जरीए यह आ और अपने प्रोजेक्स जो के 500 मीटर से ज़ादा या आठ फ्लाट से ज़ादा हो जो सेक्शन 3 के अंदर रिजिस्टर कराना है इवन बिफोर आप बुक करें उस प्रोजेक्ट को या आप सेल करें अगवर्टाइस करें उससे पहले आपको प्रोजेक्ट रिजिस्टेशन क की रेरा से ज़र्वरत है वो एक अवेर्नेस लाने की कोशिश की जा रहे हैं दिल्ली देश की राजधानी में बुनियादी नियम पर रेरा को नोटिस जारी करना पड़ रहा है इसे रेरा की सतरक्ता कहीं या फिर फेलियर आखिर क्यों इस नोटिस की जरूत पड़ी दिक् रहा है तो एक गाप रहा है रेरा रेजिस्टेशन अप्लिकबल है नहीं मेरे खाल से एक बहुत इंपॉर्टेंट और सराइनी कदम है कि इस अवर्नेस अब टेली कई तरीके से करता रहा है शोकॉस नोटिसस कई इशू है और उन पर आक्शन भी लिया जा रहा है यह इस तरह के प्रोजेक्ट में डील कर चुके हैं जो रेरा के अंतरगत आते तो हैं लेकिन उन्हें रेरा में रेजिस्टर नहीं कराये गया है तो ऐसे होम बायर को क्या कुछ करना चाहिए उस नोटिस में ही एक मेल आईडी दी गई यह कहा गया है कि जिस किसी को भी इस तरी लोगों ने इसका एक फायदा उठाने की कोशिश किए जबके वो पालिसी स्ट्रीम्लाइन यह नहीं इस तरीके से कि इस तरीके से इंप्लिमेंट की जाए लेकिन लोगों ने प्राइवेट लोगों ने भी प्राइवेट सोसाइटी के नाम पे भी कुछ-कुछ जमीने कि गई है और उनको लोगों को बेचा भी गया है तो यह कोशिश है कि उन सब को यह भी एक मैं कहूं कि एक एक इस तरीके से वह information gather करना चाहता है ताके उस पर एक अनकुष लाया जाए और एक तरीके से अपना regulation implement किया जाए अगर अब भी developers या फिर societies ने रेरा को नजर अंदाज किया तो उन पर क्या कारवाई बनती है इसमें दो तरीके की चीज़े हैं देखिए एक तो कुछ societies है कुछ है जो परपस उनका यह होता है कि उनके अपने welfare of the employees यानि कि चाहे आमी welfare के वज़े से staff के लिए उन्होंने promote करके कुछ segment बनाके बनाना चाहते हैं उसमें काफी हद तक मैं कहूंगा एक gray area जरूर है क्योंकि रेरा यह कहता है कि अगर society भी हो और अगर बेचने के लिए कोई करता है तो जरूर applicable है वो एक gray area है उन पे जरूर मेरे ख्याल से इस उन्होंने एक in the garb of this thing they have done it so therefore उस जगा पे मेरा मानना है कि अंकुष्ट की जरूरत है and that is what रेरा इस रहे है बिल्कुल यानि गौर करने वाली बात यह है कि दिल्ली रेरा ने इस notice के जरीए home buyers को आगाह किया है तो वहीं रेरा की अंदेखी करने वाले बिल्डरों को चेता करेंगे मैंकर ट्राव साब हमारे साथ जुड़ने के लिए आपका